Good morning students, welcome back. Today's topic is Gifts we get from Plants. उपहार जो हमें पौधों से प्राप्थ होते हैं, उपहार जो हमें पौधों से मिलते हैं. A. Name five things that plants give us. पांच वस्तुओं के नाम लिखिये जो हमें पौधे देते हैं. Take help from the picture clothes. तो यहाँ पर picture दिये गए हैं, इनकी सहायता से हमें इनके नाम लिखने हैं, यानि कि इन pictures को देखके हमें उनके नाम लिखने हैं. क्योंकि ये सभी चीजें हमें पौधों से प्राप्थ होती है. First है टायर, second है chair, third rope, fourth fruits, fifth paper. तो ये चीजें हमें पौधों से प्राप्थ होती हैं, टायर, chair, rope, fruits, पेपर. ये सभी चीजें हमें पौधों से प्राप्थ होती हैं, ये चीजें हमें पौधे देते हैं. बी, name two plants that, दो पौधों के नाम बताने हैं, first give us fabric to make cloth, दो पौधों के नाम बता, ये जो हमें फैबरिक देते हैं, जिन से कपड़े बनते हैं. तो दो पौधों के नाम है, cotton, jute, cotton plant, jute plant, तो इन पौधों से हमें फैबरिक मिलता है, जिससे कपड़े बनते हैं. Second, give us fruits, दो पौधों के नाम जो हमें fruits देते हैं, फल देते हैं. First है, apple, second banana, third, give us food to make furniture, दो पौधों के नाम बताने हैं, नाम लिखने हैं, जो हमें लकड़ी देते हैं, जिन से furniture बनते हैं. टीक, महोगनी, तो इन पौधों से क्या बनता है, furniture बनता है, इन से लकड़ी मिलती है, और जिससे इन लकड़ियों से furniture बनता है. Fourth है, give us medicines, दो पौधों के नाम बताने हैं, जो हमें दवाईया देते हैं. नीम, यूकॉलिप्टस, तो नीम और यूकॉलिप्टस यह हमें medicines देते हैं. Fifth है, are used to make hot drinks, इनका use hot drinks में बनाने में किया जाता है, तो वो plant है, tea, coffee, tea plant, coffee plant. तो students, आपको page number 28, book में करना है, book में लिखना है, और इसे learn करना है, यही आपका homework है. Thank you.